पेंसन सलूसन पर ये मेरे चौृथा वीडियो है ठीक है। इससे पहले हमने 10,00,000 investment करके भी pension के लिए बात की थी। 15,00,000 investment करके भी बात की थी। और आज मैं आपको बता रहा हूँ, अगर 30,00,000 रुपी हमारे पास हो, investment करना हो, तो हम कौन सा options ले कैसे होगा बढ़िया यहाँ पर simple है 30,70,000 बस एक बार दीजिए 50 साल पर 7,56,000 यानि 7,500,000 रुपे tax free आपको वापस मिल जाएगा देखिए मेरे हर वीडियो में आपको ये tax free वापस मिलने का concept रहता है इसका reason क्या है कि मैं as a financial advisor मुझे पता है कि जब किसी के पास एक budget होता है तो उसके funds पे अगर कोई returns आ जाता है जो पैसा taxable हो तो कितना असर पढ़ने वादा जैसे मान लिजे कि अगर आपके पास 7,500,000 रुपे आते हैं चाहें LIC से आए या कहीं से भी आए और उस पे आप 40% के slab में आ रहे हैं 30% के slab में आ रहे हैं तो सीधे के सीधे आपको उसका multiply 40% के 30% कीजिए तो आपके पास कुछ पैसा हाथ में नहीं आता है तो इसलिए मैं अपने वीडियो में हमेशा कोसिस करता हूँ कि कुछ पैसा आपको वापस मिल जाए और उसके बाद क्योंकि मैं ये pension के लिए प्लान बना रहा हूँ तो उसके बाद मेरा जो concept रहता है कि मैं चाहता हूँ कि आपको pension without tension और जिंदिगी भर guaranteed मिले तो ये चीज़े मैं सोच करके आपके लिए प्लान लेकर आए हूँ कि 30 लाख रुपे invest कीजिए तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मैं request करूँगा subscribe कीजिए इस वीडियो जिससे आप लोगोंने सराहा है तो ये भी आपके लिए एक important वीडियो साबित होने वाला है जिसमें आप 30 लाख रुपे invest करने के बाद साड़े साथ लाख रुपे आपकी वापस आ जाएंगे और 13,900 यानि ये कह लिजी कि 14,000 रुपे महीने का मतलब एक आज के टाइम में 30-30 साल की उमर के लिए आप अगर मान लेजे गारजियन है अब आप उसके नाम पर अपने बच्चे के नाम पर या अपने बेटी के लिए आप इस प्लान को कर देते तो जिंदगी भर उसको पैसा वापस आते रहेगा और उसके ना नहरें पर फिर से पूरा का पूरा पैस पैसा भी वापस मिल जाए तो वह एक ट्रिमेंडस है चाहें इसमें रिट ऑप इंट्रस्ट गिर जाए रिट ऑप इंट्रस्ट बढ़ जाए या कुछ भी हो जाए लेकिन आपको गैरेंटेड मिल जाता है आप अपने लिए सोचते हैं तब भी बेटर है अधरवाइस आप इसी प्लान को अपने बच्चे के नाम पर कीजिए ठीक है और उसको आप इंसल की रूप में यूटिलाइज कीजिए नहीं रहने पर फिर बच्चे को मिलेगा और उसके बाद फिर जिंदगी वह राइज इस पैसा जो आपने इंविश्ट किया है उसका भी रिटर्न तो क्या हमें बैंक से 12% मिल रहा है नहीं मिल रहा है उसी तरह से अगर आज आपको पांच या श्रख़श्ट का यह गयरंटीड देखिये और रिक्वेश्ट करूणगा रॉक जरूर किजिए thank you so friends चलिए direct हम चलते हैं पूरी presentation पर presentation मैंने 31 साल के लिए बनाया है अगर आपकी 60 साल 70 साल 80 साल जो भी है आप इस प्लान को ले सकते हैं कहीं भी कोई रुकावट नहीं है चाहें आपकी 30 साल उमर हो या 80 साल उमर हो आप इस प्लान के लिए है अप्लिकेबल हैं आप ले सकते हैं अपने नाम पर या आप अपने बच्चे के लिए भी आप donate कर सकते हैं या उन इसके नाम पर आप खुद invest कर सकते हैं प्लान का presentation मैंने आपके लिए क्योंकि आप एक उमर रखा है 30 साल तो 30 साल के recording आपको यह returns है अगर आपकी उमर 60 साल है 70 साल है तो यह returns बढ़ जाता है क्योंकि जब उमर ज्यादा होता है तो pensions आपके timings कम होते हैं तो इसलिए returns थोड़े से ज्यादा हो जाते हैं लेकिन चलिए हम यहां पर हम बात करते हैं अगर किसी की 30 साल की उमर है और उनको उनके नाम से हमने 30,70,000 रुपे का इंवेस्ट कर दिया ठीक है तो हमें क्या मिलने वाला है 30,70,000 दे दिया पहले साल दूसरे साल तीसरे साल और चौथे साल हमने यहां से कोई भी पैसा ने लिए अज़र फ्रेंट मैं आपको प्लान की details सार सारे videos में होते हैं एक एक चीज़ चाहें अगर आप advisor है या फिर आप client है आपके सारी details यहां पर होते हैं अगर आपको मुझसे लेना है तो आप direct comments कर सकते हैं हमारे telegram पर आकर आप जुड़ सकते हैं और हमसे direct policy ले सकते हैं लेकिन अगर आपका अपना कोई advisor है तो उससे भ कि 30,70,000 रुपे यहां पर invest किया पहले साल दूसरे साल तीसरे साल और चौथे साल मैंने यहां से कोई भी पैसा नहीं लिया ठीक है और पांचिवे साल पे जो मैंने आपको target रखा था कि पांचिवे साल पे एक साड़े साथ लाख रुपे amount मिलेगा जो tax free होगा तो यहां प पर आपको दिखा देता हूं कि आपका investment और कितना रहेगा यहां पर हम देख लेते हैं मान लेजिए कि हमने investment किया है 30,70,200 और उसमें से हमने 7,56,420 रुपे हमें वापस मिल गया तो मेरा total investment बच गया 23,13,000 यानि 23,00,000 रुपे हमारे पास और बचा यहां पर अगर आप दे अच्छे हुए हैं और वहां से आप देखेंगे हर साल आपके पास 167 अच्छा यह जो 167 वन हर साल की बात करने आप चाहें तो इसे monthly भी ले सकते हैं आप चाहें तो इसे quarterly भी ले सकते हैं आप चाहें तो इसे yearly भी ले सकते हैं यहां पर मैं जो plan है plan तो बहुत सारी वीडि वीडियोज में आप जाकर समझ लेजिए लेकिन ये समझ ये ये 30 साल से लेकर 80 साल तक कोई भी आदमी इस वीडियोज इस प्लान को ले सकता है और यहां पर कोई दिक्कत नहीं है इसके साथ साथ फ्रेंड्स आपके पास ये आपसन आता है कि इनकेस बीच में आपको पैसे की जरूत है तो यहां पर लोन के रूप में भी पैसे अबलेवल हैं आप लोन के रूप में कभी भी पैसे ले सकते हैं जो LIC के हर प्लान में अबलेवल होता है तो ये भी आपके लिए एक आप्सन है तो इस प्लान में आप ये भी चूझ कर सकते हैं इस तरह से ये प्लान तो आपको क्या मिलेगा 30,70,000 रुपिय दे कर अगर किसी की एज 100 यह हो गया तब भी वह पूरा का पूरा अगर रेटन्स देखे तो वन क्रोड 16,59,000 रुपिज आपको वापस मिल जाते हैं 90 यह हो गया तो यह पैसा तो आपको मिला ही मिला ठीक है यह तो नोमनी को पूरा का पूरा पैसा मिल गया लेकिन यह सारे पैसे आपके आपके एकाउंट्स में आ चुके हैं और आती रह रहे हैं तो इस ट्राइब से य कि आपका प्लान कौन सा है और उसमें क्या ओप्शन दिया हुआ है अगर आप इस प्लान को देखेंगे तो यहां पर मैंने आपके लिए दो प्लान कंबाइन किया है पहला है निव जीवन शांती फाइफ येर्स का डेफर्मेंट पिरियड है एक बार मतलब सिंगल प्रिमि 420 रुपे का हमारा समेशोड है इंस्टॉल्मेंट प्रिमियम अगर आप देखते हैं तो 24,43,200 और 6,27,000 तो इस टाइब से हमारा ये इन्वेश्मेंट हो रहा है 30,70,000 रुपे और ये 30,70,000 रुपे आपको जो रिटरंस देने वाला है वो एक बहतरी रिटरंस देगा जो म 50 साल पर इतना पैसा वापस टेक्स फ्री मिल जाएगा और जिंदगी भर 13,970 रुपे मिलता रहेगा गैरंटीड तो आसा करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा और आगर आपको कोई क्योरीज है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं विश्वास किजिए बहुत पेंसेन के लिए बनाया था इस चारों को देखिए जो भी आपकी प्लानिंग है कर डालिए बहुत अच्छा समय है आपके लिए इंवेश्मेंट के लिए तैंक यू